Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम बात करेंगे एक इंडिकेटर की जिसका नाम है बोलिंजर बैंड। ठीक है, ये इस इंडिकेटर के बारे में आपने पहले सुना भी होगा और हो सकता है आपने पहले इस इंडिकेटर के थ्रू कुछ ट्रेड भी लिए हों, लेकिन हमारे में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके साथ होता क्या है, उनको इस इंडिकेटर के बारे में थोड़ा सा पता होता है लेकिन पूरी तरह इसके बारे में ज्ञान नहीं होता कि ये इंडिकेटर एक्चुअल में काम कैसे करता है। और वो क्या करते हैं, जैसे आप इस ट्रेडिंग व्यू के चार्ट में आप देख रहे हैं, कैंडल जैसे ही ये जो Upper Band है, मैं इसमें एक और चीज़ बता देना चाहता हूँ कि इसमें थ्री लाइनें होती हैं। पहला होता है ये Upper Band, एक Lower Band और बीच वाला होता है ये होता है सिंपल Moving Average का एक लाइन होता है, ये लाइन होता है और ये ट्वेंटी ई एम ए के थ्रू काम करता है। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जैसे ही कैंडल अप साइड में इसको टच करने लगते हैं, Upper Band को टच करने लगते हैं और कोई भी कैंडल अगर एक या दो कैंडल इसके थोड़ा सा बाहर निकल जाती हैं, वहां पे हम ट्रैप हो जाते हैं। ट्रैप क्या हो जाते हैं, क्योंकि हमें बहुत सारे लोग ये बताते हैं कि जैसे बोलिंजर बैंड के इंडिकेटर के थ्रू आप ट्रेड करते हो और एक या दो कैंडल अगर इसको टच करके बाहर निकल जाए तो वहां से मार्केट का जो ट्रेंड है वो रिवर्सल मोड रिवर्स हो जाता है। वहां से अगर मार्केट अपसाइड में मूवमेंट कर रहा है तो वो डाउन आना स्टार्ट कर देता है, अगर डाउन साइड मूवमेंट कर रहा है तो वो अप साइड मूवमेंट करना स्टार्ट कर देता है। ऐसा हम बहुत सारे लोग अक्सर ये सोचते हैं, लेकिन ऐसा एक्चुअल में नहीं होता है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो फिर सब लोग ऐसे ट्रेड कर लें, फिर तो कोई लॉस में रहेगा ही नहीं, सब प्रॉफिट में रहेंगे। ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो इंडिकेटर है ये हमें इंडिकेट करते हैं, ये हमें कंफर्म नहीं करते कि ये ऐसा ही होगा। जस्ट जैसे कोई हम रास्ता ढूंढते हैं, कोई किसी भी जगह जाते हैं तो वहाँ पे एरो मार्क लगे रहते हैं कि यहाँ जाइए रास्ता इधर जाएगा या रास्ता इधर जाएगा, लेकिन एक्चुअल में हमें सही रास्ता का, सही रास्ते पे पहुंचना है तो हमें पहले थोड़ा संभल के देखना होगा लेफ्ट राइट कि एक्चुअल में रास्ता वहां जा रहा है कि नहीं जा रहा है, या कुछ आगे भी कुछ एरो मार्क है, हमें क्रॉस चेक करना पड़ता है। ऐसे ही ये बोलिंजर बैंड का इंडिकेटर है। इसमें जैसे यहाँ पे रेड कैंडल आया तो हमने सोचा मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा, लेकिन मार्केट नीचे नहीं गया। आप देखो यहाँ से यहाँ तक का कितना बड़ा मूवमेंट हमें मार्केट में देखने को मिला है। ऐसा अगर हम बात करें, ये तो था अपसाइड के मूवमेंट की, अब डाउन साइड के मूवमेंट की बात कर लेते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे देखेंगे कैंडल, ये वाली कैंडल थी, ये बोलिंजर बैंड की जो लोअर लाइन है इससे नीचे आया, एक और ग्रीन कैंडल बना वो भी इसके बाहर बना है। उसके बाद बैक टू बैक दो बड़ी बड़ी रेड कैंडल आई है, उसके बाद एक और ग्रीन कैंडल इसके बाहर बना है। अगर मान लो हमने यहाँ पे गलती कर दिया होता, यहाँ पे अगर हमने ट्रेड ले लिया होता तो देखो हम कितना बड़ा लॉस खा लेते। यहाँ पे हम जानते तो हम यही हैं कि जब बोलिंजर बैंड से बाहर कैंडल निकलेगी तो उसके बाद मार्केट का ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा, मार्केट अगर डाउन जा रही है तो फिर अप करना स्टार्ट कर देगी। लेकिन एक्चुअली में हुआ क्या, ऐसा नहीं हुआ। ये हम बहुत सारे लोग हमारे में से ऐसे ही हैं जो ये गलती करते हैं और वो बोलिंजर बैंड का गलत यूज कर लेते हैं। तो चलो आज हम स्टार्टिंग से बेसिक से जानते हैं कि इसको यूज कैसे करते हैं, और हम इसको कैसे यूज करके अपनी स्ट्रेटेजी को अच्छा कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट अर्न कर सकते हैं, वो हम जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको ट्रेडिंग व्यू के चार्ट में आ जाना है। ट्रेडिंग व्यू के चार्ट में आ जाने के बाद आपको कोई भी स्टॉक यहाँ जान, डालना हो जिसमें आप ट्रेड करना चाहते हो, यहाँ पे आप डाल सकते हो। उसके बाद इसमें टाइम फ्रेम आपको एक डे का रखना है, वन डे का रखना है इसमें, एट, एटलीस्ट वन डे, क्योंकि जो बोलिंजर बैंड है ये सबसे बेटर रिजल्ट देता है वन डे के चार्ट में। वन डे के चार्ट में सबसे परफेक्ट पिक्चर ग्राफ की, ट्रेडिंग व्यू के चार्ट की इसमें हमें दिखती है। मार्केट कहाँ ट्रेंड कर रहा है, अपसाइड में मूवमेंट कर रहा है या डाउन साइड मूवमेंट कर रहा है, इसकी सही पिक्चर अगर आपको देखनी है तो आपको यहाँ पे टाइम फ्रेम वन डे का लगा लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंडिकेटर के सेक्शन में आना है, यहाँ पे आपको डालना है BollingerBands, ये वाला इंडिकेटर आपको डालना है। मैंने पहले डाल कर रखा है इसलिए मैं इसको सेलेक्ट यहाँ से नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको जब पहली बार डालेंगे तो आप यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके आप अपने ट्रेडिंग, ट्रेडिंग व्यू के चार्ट में आ सकते हैं। जैसे आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि ये वाला इंडिकेटर अपने ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पर लग चुका है। ये है इसका लगाने का तरीका। अगर आप कोई भी स्ट्रेटेजी यूज करते हैं तो आप ऐसे ही आप इंडिकेटर लगाते हो, एज इट इज मैंने यहाँ पे एक लगाया है। अब इसमें जो मैंने बताया कि थ्री लाइन है, आपको इन तीनों लाइनों का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, Upper Band, Middle Band और Lower Band. अब इसमें, इसमें ध्यान क्या रखना है, जैसे ही मार्केट, मार्केट का जैसे कि कोई भी स्टॉक है उसका प्राइस अगर अपसाइड मूवमेंट कर रहा है तो आपको ये वाला इंडिकेटर देखते आपको ट्रेड नहीं ले लेना। ये आप वाला इंडिकेटर आप देख के ट्रेड लोगे, ये वाला कैंडल का साइज देख के आप ट्रेड लोगे तो आप कहीं ना कहीं नुकसान कर बैठोगे। इसके लिए आपको थोड़ी देर वेट करना है। वेट करके आपको क्या करना है कि आपको मार्केट का ट्रेंड किस तरफ जा रहा है ये चेक करना है। वो चेक करने के लिए आप क्या करोगे, उसके लिए भी एक इंडिकेटर है। उसके लिए हमें फिर इंडिकेटर के सेक्शन में आ जाना है। यहाँ इंडिकेटर के सेक्शन में आ जाने के बाद यहाँ पे आपको डालना है वॉल्यूम। जैसे आप ये डालोगे तो पहले वाला ये वाला इंडिकेटर है, इसमें आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। इसको जैसे आप सेलेक्ट करेंगे आप देखेंगे कि आपके चार्ट में नीचे वॉल्यूम की कुछ लाइनें टावर टाइप खड़े हो गए यहाँ पे बड़े-बड़े, कोई ग्रीन कलर का कोई रेड कलर का। आप इसमें करना क्या है, हमें देखना क्या है, हमें कब ये देखना है कब हमें नहीं, नहीं देखना, ये और जान लेते हैं अभी। अभी देखो यहाँ पे मार्केट का मूवमेंट अपसाइड में था, यहाँ पे जो ये नीचे जो लाइनें हैं, जो इसको आप कैंडल ही बोल लो इस टाइम के लिए, ये देखो अभी यहाँ से बनना स्टार्ट हुआ, एक के बाद एक यहाँ से बढ़ा, ये कैंडल बढ़ा, उससे बढ़ा वॉल्यूम, यानी कि वॉल्यूम यहाँ से बढ़ता गया। और जब ये वाला कैंडल आया ना, ये रेड कैंडल ऊपर आया, उस टाइम देखो वॉल्यूम रेड काफी बढ़ा हुआ है। फिर एक और रेड कैंडल आया तो वॉल्यूम इसमें कम हो गया, लेकिन जो थर्ड वाला रेड कैंडल जो कैंडल आया इसमें वॉल्यूम इस कैंडल का बढ़ गया, इसमें काफी इंक्रीज हो गया। तो इसमें वॉल्यूम बढ़ रहा है, लेकिन आप यहाँ पे कैंडल देख रहे हैं रेड, वॉल्यूम बढ़ रहा है तो मार्केट अपसाइड मूवमेंट करना चाहिए। अगर आपने दोनों इंडिकेटर क्रॉस चेक करके अगर ट्रेड लिया है तो आप यहाँ से गलती नहीं करेंगे। अगर आपने एक इंडिकेटर ओनली Bollinger Band लगा के ट्रेड ले लिया तो आप यहाँ पे गलती कर बैठेंगे। ये तो रहा अपसाइड मूवमेंट का। अब हम जान लेते हैं डाउन साइड के मूवमेंट का। अब देखो यहाँ पे ये इंडिकेटर ने इंडिकेट किया, ये नीचे ये इतना बड़ा ये टावर बना हुआ था इस रेड कलर का, उसके बाद वॉल्यूम बढ़ा हमारा, ये बोलिंजर बैंड के बाहर है फिर भी, फिर वॉल्यूम यहाँ से थोड़ा कम हुआ, फिर बढ़ा, फिर बढ़ा, फिर बढ़ा, ये वॉल्यूम बढ़ रहा है। तो आप देखो कि वॉल्यूम किस तरह बढ़ रहा है, नेगेटिव वॉल्यूम बढ़ रहा है। अगर नेगेटिव वॉल्यूम बढ़ रहा है तो फिर हम मार्केट अपसाइड कैसे जा सकता है? ये आपको कंफर्म हो गया ना भी, अगर वॉल्यूम हमारा नेगेटिव वॉल्यूम बढ़ रहा है तो मार्केट पॉजिटिव जाएगा ही नहीं। तो बोलिंजर बैंड में अगर हमने ये देख के ट्रेड ले लिया कि मार्केट में जो कैंडल है ये बोलिंजर बैंड के बाहर बन गया है, तो हमें फिर वापस मार्केट यहाँ से रिवर्सल कर सकता है, तो हम कहीं ना कहीं हम तो गलत हो जाएंगे। तो इसलिए हमें ये जो वॉल्यूम वाला जो इंडिकेटर है इसको भी साथ-साथ यूज करना है, जिससे आप गलती नहीं करेंगे। गलती नहीं करेंगे तो आपकी ट्रेडिंग की स्ट्रेटेजी में इंप्रूवमेंट होगा और आप प्रॉफिट लेके हमेशा उठेंगे। फ्रेंड्स अब जान लेते हैं बोलिंजर बैंड में एक और तरीके से कैसे ट्रेड होता है। हम इस जैसे कि बोलिंजर बैंड अभी चार्ट पे बना हुआ है, इसमें हम देखते हैं कई जगह जो ये जो जो तीन लाइनें हैं, अपर मिडल और Lower Band, ये एकदम पास में आ जाती हैं। उसके बाद एकदम से ये बड़ा बैलून टाइप के बन जाता है। ये क्या है, व्हाट ये, ये what is this, ये होता क्या है? मतलब इसमें हम कैसे पता करेंगे कि मार्केट में अभी मूवमेंट डाउन आएगा या अपसाइड आएगा? तो इसके लिए क्या करते हैं, इसकी एक और टेक्निक है एक्चुअल में, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं Bollinger Bands Squeeze. जैसे कि ये वाला है, ये अभी तीनों लाइनें एकदम पास-पास आ गई हैं। अब यहाँ से क्या होगा, जब किसी भी चीज़ को हम दबाते हैं तो एक लिमिट तक ही वो प्रेस होती है, उसके बाद वो फट जाती है। जैसे बैलून को आप दबाओगे तो वो बिल्कुल छोटा बन जाएगा, लेकिन उसके बाद में एक तरफ से वो फट जाएगा, एक तरफ से बड़ा हो जाएगा, ये भी मान सकते हैं आप। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, इसको बोलते हैं Bollinger Bands Squeeze. इसमें क्या होता है, जैसे ही स्क्वीज ये, ये जैसे ये स्क्वीज बिल्कुल नैरो होता जाता है, उसके बाद में एकदम से फट रहा है यहाँ पे, और फट रहा है तो यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ रहा है। देखो यहाँ पे इस कैंडल पे वॉल्यूम कंपैरिजन अगर पीछे के वॉल्यूम से करते हैं तो ये थोड़ा बड़ा है, उसके बाद और वॉल्यूम बढ़ा है यहाँ पे। जैसे और वॉल्यूम बढ़ा तो उसके बाद मार्केट का जो ट्रेंड हुआ है, इस शेयर प्राइस है उस इसका वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो जब भी आप ये कभी ये वाला आप कंडीशन देखें तो आपको वॉल्यूम का यहाँ से पता करना है, उसके बाद देखना है कि जो लाइन है, जैसे कि जो मिडल लाइन है, जो ये आप इसको आप सिंपल Moving Average की जो लाइन है ये वाली येलो वाली, इसके अगर अपसाइड में कैंडल बन रही है और वॉल्यूम अगर ग्रीन कलर में नीचे का ये वॉल्यूम आ रहा है तो इसमें बायर एक्टिव हो रहे हैं, तो मार्केट अपसाइड में जाने का आपके लिए संकेत है। लेकिन अगर यहीं पे अगर ये कैंडल है, ये जो ये जो मिडिल वाली लाइन है, मिडिल वाला जो बैंड है, Middle Band है, इसके नीचे बन रही है और यहाँ पे जो कैंडल है उसका वॉल्यूम बढ़े और रेड कलर में दिखाई दे, तो इसका मतलब है कि मार्केट में सेलर हावी हो रहे हैं, मार्केट अभी डाउन साइड में मूवमेंट कर सकता है, शेयर का प्राइस डाउन साइड में मूवमेंट कर सकता है। तो अब तक हमने बात किया दो कंडीशन का, पहले वाला तो ये वाला, जब कैंडल बोलिंजर बैंड के बाहर निकलता है तो हमें उस टाइम पे क्या करना है। दूसरा कंडीशन हम ये देखा कि जब ये स्क्वीज बनता है उसके बाद मार्केट किस तरह मूवमेंट करेगा, उसको हम कैसे ट्रेड करते हैं। अब हम जान लेते हैं आगे ये बोलिंजर बैंड में हम और क्या सीख सकते हैं।
फ्रेंड्स, अब जान लेते हैं ये एक और टेक्निक के बारे में जो बोलिंजर बैंड में हमें दिख-, दिखाई देती है, लेकिन उसको हम एक्चुअल में पहचान नहीं पाते। एक वो क्या होता है, जैसे ही ये जो मिडिल वाला जो बैंड है ये सिंपल Moving Average है, ट्वेंटी, ट्वेंटी ई एम ए पे ये वर्क करता है। इसका क्या काम है एक्चुअल में, यहाँ से इसको देख के हम कैसे ट्रेड ले सकते हैं। जैसे अब यहाँ देखेंगे आप, जब भी बोलिंजर बैंड बने और कोई भी कैंडल अगर मार्केट में आ, कोई भी शेयर का प्राइस नीचे से ऊपर जा रहा है, बढ़ रहा है, प्राइस बढ़ रहा है और इस लाइन को क्रॉस कर दे कोई भी कैंडल तो, और यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ रहा है, उसके बाद आपको ये एनालाइज कर लेना चाहिए कि मार्केट का ट्रेंड, किसी भी शेयर का ट्रेंड अपसाइड में जा रहा है, तो यहाँ पे आप कॉल के लिए बैठ सकते हो, उस शेयर को खरीद सकते हो। ऐसे ही जब <clears throat> जब ये, ये जो ट्वेंटी ई एम ए का सिंपल Moving Average का लाइन है, इसको ऊपर से कोई कैंडल कट करे रेड कलर का, तो आप समझ लेना कि यहाँ से शेयर का प्राइस डाउन जाने वाला है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप इसमें चार्ट में भी देखो कितना मूवमेंट मिला है हमें। ये बहुत सिंपल सिंपल आपकी जो स्ट्रेटजी है बहुत सिंपल है, आप इसको सीखोगे, खुद से यूज करोगे तो आपको यूज करना आ जाएगा। जब आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा तो आप बहुत अच्छे से यूज करके आप अपने ट्रेडिंग में इसको यूज कर सकते हो, ट्रेडिंग में यूज करके अपना अच्छा सा प्रॉफिट भी बना सकते हो। तो ये ऐसा ही नहीं कि यहाँ पे हुआ है, आप बैक टेस्ट कर लो इसका, कहीं भी जाके देख लो जहाँ पे ऐसा कट, कट हुआ है, जो ये Moving Average को कट किया उसके बाद मार्केट का मूवमेंट यहाँ पे देखो मूवमेंट कहाँ हुआ है, यहाँ से नीचे से यहाँ पे ये जो ग्रीन कलर का कैंडल है इसने क्या किया, यहाँ पे इसको अपसाइड मूवमेंट हो गया, इससे इस ईएमए के लाइन से अपसाइड में चला गया। उसके बाद मार्केट का मूवमेंट देखो कितना बड़ा मूवमेंट मिला हमें यहाँ से। बहुत छोटी-छोटी चीजें हैं, लेकिन आप जब समझ लोगे तो आपको ट्रेड करने में मजा आने लगेगा। इसके अलावा यहाँ देख लो आप, यहाँ पे देख लो आप, देखो कितना अच्छा मूवमेंट, कितने कैंडल हमें बता रही है कि हमें यहाँ पे ट्रेड आप कैसे लेना है, आपको यहाँ से आपको कॉल में लेना है, यहाँ से आपको पुट में लेना है। फिर यहाँ पे इसके आसपास घूमते तो उस टाइम में मार्केट वोलेटाइल में रहता है, तो यहाँ पे आपको ट्रेड नहीं करना। जैसे यहाँ पे क्रॉस किया, उसके बाद यहाँ पे फिर देखो, यहाँ पे फिर आप इस शेयर को, शेयर को खरीद सकते हो आप। तो इसमें आपको ये सब सीख लिया, लेकिन यहाँ पे हम स्टॉप लॉस कहाँ रखेंगे, स्टॉप लॉस के बिना तो काम करेंगे नहीं। मान लो कि यहाँ पे हमने ट्रेड लिया कहीं ना कहीं, ये कैंडल बना यहाँ पे और ये जो ग्रीन कैंडल बना, यहाँ पे हमें लग गया कि मार्केट का मूवमेंट, किसी भी शेयर का मूवमेंट अभी अपसाइड में हो सकता है, हमने यहाँ पे इसको बाय कर लिया। हमारा स्टॉप लॉस कहाँ होगा, इसके जस्ट बैक वाला जो कैंडल है उसका जो लो है वहाँ इसका स्टॉप लॉस के साथ में काम कर सकते हो। ये तो कर सकते हो आप जब आप खरीद रहे हो, ऐसे ही जब आप सेल कर रहे होगे तब भी आपको ऐसा ही करना है। उसमें कैसे क्या करना है वो भी हम दिखा देते हैं।
यस, जैसे यहाँ पे इस लाइन ने क्रॉस करके नीचे एक और रेड कैंडल रेड कैंडल का लाइन बनना स्टार्ट हुआ, तो अब इस कैंडल का आप हाई ब्रेक करके आप नीचे के मूवमेंट के आप ट्रेड ले सकते हो, तो इसमें आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा। ये मतलब ऐसा नहीं कि आपको इसमें आ, एक ही स्ट्रेटेजी यूज करना है, आप मल्टीपल स्ट्रेटेजी है। एक बोलिंजर बैंड एक इंडिकेटर है, इसमें आप कई तरह से ट्रेड ले सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तब आप अच्छे से ट्रेड ले पाओगे। फ्रेंड्स, जो आज हमने इस वीडियो में आपको जो दो तीन स्ट्रेटेजी बताई हैं उसको आप यूज करके आप एक बार खुद से प्रैक्टिस कर लें, उसके बाद इसको मार्केट में आप ट्राई करें। किसी भी स्टॉक को परचेज करने के लिए या सेल करने के लिए एक बार आप प्रैक्टिस कर लें, उसके बाद आप ये बोलिंजर बैंड इंडिकेटर के थ्रू आप ट्रेड लें, आपको अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। दोस्तों, आपको इस वीडियो में कैसा लगा, आपको कुछ समझ में आया या नहीं आया, आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, हमें फॉलो करें। Thank you.